हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास नाइन्थ का मैथ का प्रश्नावली 1.3 के सारे क्वेश्चन को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस एक्सरसाइज को पढ़ने से पहले, इस प्रश्नावली को पढ़ने से पहले हम लोग को कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अगर दोस्तों इस बेसिक को आप समझ गए तो फिर ये प्रश्नावली एक्सरसाइज कुछ नहीं है। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं इसका बेसिक को क्या है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक होता है शांत, एक क्या होता है शांत, और एक होता है अशांत। ठीक है, एक शांत होता है और एक होता है अशांत। अब ये शांत क्या है, ये अशांत क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पे अगर हम लोग एक बटा तीन ऐसा लिख देते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक को तीन से क्या करना है, डिवाइड करना है। तो हम लोग करेंगे यहाँ पे एक को तीन से डिवाइड। ठीक है, अब इसको जब डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे देखो छोटा है तो जीरो पॉइंट लगा देंगे। अब पॉइंट लगा देंगे तो यहाँ जीरो हो जाएगा। यहाँ पे तीन तिया नौ, यहाँ पे कितना बचा दोस्तों, वन बचा। ठीक है, अब यहाँ पे फिर से पॉइंट लगा हुआ है तो जीरो लगा देंगे, तीन तिया नौ, कितना बचा वन, पॉइंट लगा देंगे। इस तरह से बार बार यहाँ पे शेषफल वन आते रहेगा और भागफल थ्री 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 आते रहेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि इसका जो आएगा भागफल वो कितना आएगा, zero point three three dot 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 dot. ठीक है, तो दोस्तों इसको हम लोग लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री पर रेकरिंग, यानी कि बार। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि ये बार बार थ्री जो है रिपीट हो रहा है। ठीक है, और देखिए दोस्तों, जब इस सिचुएशन में आए कि शेषफल कभी जीरो आए ही नहीं, कभी कटे ही ना, तो इसको हम लोग बोलेंगे अशांत। ये शांत नहीं है, क्या है, अशांत है। ठीक है, अब इसके बाद हम लोग देखते हैं एक और इसका उदाहरण को समझते हैं। जैसे यहाँ लिख देते हैं दो बट्टा पाँच। ठीक है, अब इसको डिवाइड करके इधर हम लोग साइड में देखते हैं। तो यहाँ लिखेंगे पाँच को डिवाइड करना है दो से, है ना, तो पाँच को डिवाइड करना है दो से। अब देखो ये छोटा है तो जीरो पॉइंट लगाएंगे, यहाँ जीरो डालेंगे तो पाँच चौके बीस, देखो पूरा पूरी कट गया ना। ठीक है, ये कब तक करना है, जब तक शेषफल जीरो ना आ जाए। अगर जीरो आ गया तो हम लोग समझेंगे कि ये क्या है, शांत है। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये शांत है, ये क्या है, शांत है। समझ में आ रहा बात? ठीक है, अच्छा एक चीज़ और हम लोग समझिए, ये बार वाला प्रॉब्लम। ठीक है, ये बार क्या है जो ऊपर रेकरिंग लगा रहे हैं हम लोग। ठीक है, जैसे कि एक और एग्जांपल हम ले लेते हैं, ऐसे कि यहाँ पे एक को ग्यारह से डिवाइड करो। ठीक है, ग्यारह को एक से डिवाइड करो तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ज़ीरो लगा देंगे, पॉइंट लगा देंगे तो फिर भी छोटा हो गया, फिर एक ज़ीरो लगाएंगे लगाएंगे फिर यहाँ सौ हो जाएगा, तो ग्यारह नवा निन्यानवे, कितना बचा, एक बचा। फिर यहाँ पे ज़ीरो तो लगा हुआ है, है ना, यहाँ एक ज़ीरो लगा देंगे पॉइंट के बदले, और अगर एक और ज़ीरो लाने के लिए एक ज़ीरो लगाएंगे, यहाँ पे कितना हो जाएगा सौ, फिर ग्यारह नवा निन्यानवे। तो इस तरह से क्या हो रहा है दोस्तों कि zero point nine, zero point nine, zero point nine आते रहेगा। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन ज़ीरो नाइन आते रहेगा। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं दोस्तों ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन पर रिकरिंग, ये दोनों पर रिकरिंग होगा। क्यों दोनों पर रिकरिंग होगा? कि ये दोनों पर दोनों जो दोनों संख्या है वो बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि इसका मतलब हो गया zero point zero nine zero nine zero nine बार बार आ रहा है, समझ में आ रहा है। ये जितना पे रिकरिंग रहेगा, जितना पे बार रहेगा, वही संख्या बार बार रिपीट होगा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर, जैसे कि ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन लिखा हुआ है और ये सेवन पे रिकरिंग है। इसका मतलब क्या हुआ कि zero point four seven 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 dot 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 ये आ रहा है। जिस पे रिकरिंग रहेगा, जिस पे बार रहेगा, वही बार बार रिपीट होगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों इसका बेसिक चीज़, ठीक है। आइए अब हम लोग Question number 1 के तरफ चलते हैं। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग Question 1 को सॉल्व करते हैं। देखिए Question 1 आप लोग का क्या दिया हुआ है, लिखा हुआ है निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव किस प्रकार का है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को शांत और अशांत बताना है, ठीक है। शांत और अशांत तो आप लोग समझ गए हैं। चलिए इसका क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। सबसे पहला नंबर क्या दिया हुआ है हम लोग का, लिखा हुआ छत्तीस बटा सौ, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग सॉल्व करते हैं, लिखेंगे हल। हल पहला नंबर क्या लिखा हुआ है, छत्तीस बटा सौ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम लोग रफ करेंगे और डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो इधर हम लोग रफ कर लेते हैं एक जगह, ठीक है। यहाँ पे एक लाइन देके रफ करते हैं। देखो 36 को 100 से डिवाइड करना है, 100 को 36 यहाँ पे। अब लिखेंगे, देखो छोटा हो गया ना तो 0 पॉइंट लगाएंगे, यहाँ 360, तो 100 तिया 300, कितना बचा, 60 बचा। अब यहाँ पे 0 लगा देंगे चूंकि पॉइंट डाला हुआ है, तो 100 छक 600, ठीक है। तो ये कट गया पूरा पूरी, ठीक है। तो यहाँ पे इसका वैल्यू कितना आया दोस्तों, इसका वैल्यू आ गया हम लोग का 0.36। अब बताइए ये दशमलव क्या है हम लोग का, ठीक है, ये कैसा दशमलव है, ये शांत है या अशांत? तो लिखेंगे ये शांत दशमलव है। बताओ कितना आसान है, ठीक है। इसी तरह से दूसरा नंबर हम लोग देखते हैं, ठीक है। दूसरा नंबर क्या बोला है, एक बट्टा ग्यारह। क्या बोला है, एक बट्टा ग्यारह। अब देखते हैं एक और एक बट्टा ग्यारह को हम इधर से डिवाइड करते हैं साइड में, तो ग्यारह एक, यहाँ पे क्या है, छोटा है, तो यहाँ पे क्या लगा देंगे, ज़ीरो पॉइंट, ठीक है, यहाँ ज़ीरो, फिर भी छोटा है तो एक और ज़ीरो लगा देंगे, एक और ज़ीरो, तो ग्यारह नवा निन्यानवे, कितना बचा, एक बचा, फिर डालें ज़ीरो, फिर नहीं हुआ, छोटा हो गया, फिर एक ज़ीरो डालेंगे तो यहाँ सौ हो जाएगा। अब ग्यारह नवा निन्यानवे, ठीक है, फिर कितना बचा, एक बचा, फिर इसी तरह से ज़ीरो लगाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे आ गया हम लोग का zero point zero nine zero nine dot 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 dot. अब बताइए ये शांत है या अशांत है, तो लिखेंगे ये आसान दशमलव है। क्या बोलेंगे, ये अशांत दशमलव है, मतलब है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग का। इसी तरह से इसका तीसरा प्रश्न को देखते हैं हम लोग। पहला का ही तीसरा क्या लिखा हुआ है, पहला का तीसरा में आप लोग का लिखा हुआ है चार इंटीजर वन बाई एट, ठीक है, चार इंटीजर वन बाई एट, थोड़ा सा नया है तो इसको सबसे पहले आप लोग को सॉल्व कर लेना है। देखो यहाँ पे क्या होता है ना दोस्तों, ये आठ और चार गुना में होता है, ये गुना कर देंगे और इसको जोड़ देंगे तो आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और एक तैंतीस, तो लिखेंगे तैंतीस और नीचे क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग इसको डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड करें यहाँ पे करते हैं, तो यहाँ लिखेंगे आठ को तैंतीस से हम लोग इसको डिवाइड करते हैं ना, तैंतीस को आठ से, तो कितना हो जाएगा, आठ चौके बत्तीस, कितना बचा, एक बचा, पॉइंट देंगे जीरो देंगे, आठ एक का आठ, ठीक है, कितना बचा? यहाँ पे बच गया आप लोग का दो, है ना। अब ये दो बच गया तो फिर पॉइंट दिया हुआ है तो ज़ीरो लगा देंगे, बीस हो जाएगा, है ना। फिर बीस को फिर कितना से करेंगे इसको, दो से, चलो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे कर देते हैं, यहाँ से कर देते हैं, यहाँ पे हम फिर से कर दे रहे हैं, ठीक है, थोड़ा नीचे हो गया। आठ चौके बत्तीस, कितना बचा, एक बचा, पॉइंट दिए जीरो दिए, आठ, फिर आठ एक का आठ, कितना बचा, दो बचा, फिर पॉइंट लगा के जीरो डाल देंगे, आठ दूनी सोलह, कितना बचा, चार, है ना। अब यहाँ पे पॉइंट डाला हुआ है तो जीरो, आठ पच्चे चालीस, देखो पूरा पूरी कट गया, ये खत्म। अब जब पूरा पूरी कट गया तो ये एक ऐसा दशमलव पर है, शांत है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग फोर पॉइंट वन टू फाइव, ये शांत दशमलव है, ये शांत दशमलव है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग का तीन आंसर, ठीक है। इसके बाद हम लोग फोर नंबर का इसका फोर देखते हैं। चलिए बच्चों अब इसका फोर नंबर को देखते हैं। फोर नंबर में आप लोग का कितना लिखा हुआ है, फोर का हल कर रहे हैं हम लोग। फोर नंबर, नंबर में आप लोग का लिखा हुआ है तीन बटा तेरह, कितना लिखा हुआ है, तीन बटा तेरह। अब ये देखेंगे हम लोग कि ये शांत है या अशांत है, तो इधर हम लोग रफ करते हैं साइड में, ठीक है, करेंगे यहाँ पे लिखेंगे तीन को किससे डिवाइड करना है, तेरह से, तो लिखेंगे सब छोटा है तो जीरो लगा देंगे, पॉइंट डालेंगे, तीस हो गया, तो तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, है ना। अब यहाँ कितना बचा, चार बचा, यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे, पॉइंट लगा हुआ है तो जीरो, फिर तेरह तिया उनचालीस, कितना बचा, वन बचा, फिर, फिर यहाँ पे पॉइंट है तो यहाँ जीरो लगा देंगे, है ना, यहाँ जीरो लगा देंगे तो यहाँ पे कितना, कितना हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, तो एक और जीरो लगा देंगे, एक और जीरो हो जाएगा सौ। अब तेरह सत्ते इक्यानवे, कितना बचा, यहाँ पे नौ बचा, और अब यहाँ पे फिर जीरो लगाएंगे, फिर तेरह कितना से गुना करें, तेरह सत्ते, ते, तेरह सत्ते इक्यानवे हो गया ना, फिर तेरह छक अठहत्तर, फिर कितना बचा, बारह, यहाँ बारह बचा है ना, फिर बारह बचा तो फिर छोटा हो रहा है तेरह से, फिर एक ज़ीरो लगाएंगे, फिर कितना से जाएगा ये तेरह नवा एक सौ सत्रह, फिर कितना बचा तीन बचा, ठीक है। तो देखो फिर तीन आ गया यहाँ पे, फिर तीन जब आ गया शेषफल फिर जीरो लगाएंगे तीस होगा, फिर तेरह तीन दूनी छब्बीस होगा, मतलब कि ये फिर बार बार फिर रिपीट होने लगेगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों यहाँ पे कि ये जो दो तीन जीरो सात छः नौ जो आ रहा है बार बार आते रहेगा, ठीक है। तो इसका मतलब लिखेंगे यहाँ पे zero point two three zero seven six nine dot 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 dot. तो ये ये क्या हो जाएगा, शांत है या अशांत है, लिखेंगे ये अशांत दशमलव है, अशांत दशमलव है, ये हो गया। अब इसके बाद हम लोग इसका फाइव नंबर को देखते हैं। फाइव नंबर में क्या हो जाएगा, लिखा हुआ है दो बटा ग्यारह, इसको डिवाइड करते हैं हम लोग साइड में पहले दो बटा ग्यारह को। तो दो बटा ग्यारह को जब डिवाइड करेंगे तो हम लोग आप कर लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आ जाएगा इसका ज़ीरो पॉइंट वन एट, क्या आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन एट, और ये वन एट है कि नहीं कटेगा, ठीक है। ये वन एट बार बार आते रहेगा, वन एट बार बार आते रहेगा, तो ये कैसा हो जाएगा, ये आसान दशमलव है, ठीक है। तो ये आप लोग साइड में आप लोग कर लीजिएगा डिवाइड, दशमलव है, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स में आप लोग का लिखा हुआ है तीन सौ उनतीस बटा चार सौ, ठीक है, ये दिया हुआ है। अब इसको हम लोग डिवाइड करेंगे, ठीक है, इसको डिवाइड करके आप लोग को बता ही देते हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पे चार सौ और यहाँ पे तीन सौ उनतीस, तो कितना बार में जाएगा ये देखो तो छोटा हो रहा है, तो यहाँ जीरो पॉइंट लगाएंगे, यहाँ जीरो हो जाएगा। अब देखो चार अठी बत्तीस, ठीक है, तो कितना हो जाएगा बत्तीस सौ। अब यहाँ पे कितना बचा, नब्बे बचा मान, ठीक है। फिर यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे, फिर चार दूनी आठ सौ, आठ सौ, यहाँ पे कितना बचा, सौ बचा, है ना। अब फिर से कितना बार में जाएगा, अब छोटा हो गया तो फिर जीरो लगा देंगे, फिर चार दूनी आठ सौ, कितना बचा, दो सौ बचा, ठीक है। अब फिर यहाँ पे छोटा हो गया, फिर जीरो लगा देंगे, फिर चार पचे बीस, दो हज़ार, अरे पूरा पूरा तो कट ही गया ये। अब जब ये पूरा पूरी जब कट जाएगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, zero point eight two two five, यानी कि ये शांत दशमलव है। क्या लिखेंगे, ये शांत दशमलव है, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोग का पहला का छः क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हुआ, ठीक है। आइए अब हम लोग इसका क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, एक बार देखते हैं। लिखा हुआ आप जानते हैं कि एक बटा सात बराबर zero point one four two eight five seven है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप बता सकते हैं कि दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात और पाँच बटा सात, छः बटा सात के दशमलव प्रसार क्या है? यदि हाँ तो कैसे? ठीक है, तो बिल्कुल बता सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे अगर एक बटा सात का वैल्यू दिया हुआ है तो आप लोग यहाँ पे दो बटा सात और तीन बटा सात, चार बटा सात, पाँच बटा सात और छः बटा सात का वैल्यू निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग का जैसे कि और सो भी बिना लंबा भाग दिए बिना अगर आप लोग के सामने अगर यहाँ पे लिख देते हैं हम दो बटा सात, तो आप लोग तुरंत क्या करेंगे, यहाँ पे आप लोग तुरंत करेंगे इस टाइप से। ठीक है, इस तरह से आप लोग डिवाइड करने का प्रयास करेंगे, लेकिन ये नहीं करना है दोस्तों, आप लोग को बिना लंबा भाग दिए किए बिना करना है। ठीक है, तो ये कैसे करेंगे, यहाँ हम लिखते हैं हल, एक बार लिखते हैं हल। तो हल कैसे करेंगे, तो आप लोग का पहला नंबर में क्या दिया हुआ है, दो बटा सात का वैल्यू निकालने बोल रहे हैं। ठीक है, तो दो बटा सात का वैल्यू कैसे निकालेंगे दोस्तों, लिखेंगे दो बटा सात, दो बटा सात को हम लोग लिखेंगे यहाँ पर दो गुना एक बटा सात, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि ऊपर वाले भाग दो गुना एक, दो का दो और सात का सात, ठीक है, तो इस तरह से लिख सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, दो को दो लिख दो इंटू एक बटा सात का कुछ वैल्यू आपके बुक में दिया हुआ है, देखिए क्या लिखा हुआ है बुक में, वैल्यू लिखा हुआ है zero point one four two eight five seven है ना, तो ये लिख दिए। अब देखो उसके बाद अब दोनों को गुना कर दो फटाक से, तो देखो सात दूनी चौदह का चार, हाथ बचा एक, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, हाथ बचा एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, हाथ बचा एक, दो दूनी चार और एक पाँच, चार दो, चार दूनी आठ, दो एक का दो, और यहाँ पे दो सुना शून्य, यानी कि ये वैल्यू निकल गया हम लोग का दो बटा सात का वैल्यू। ठीक है, इसी तरह से हम लोग टू नंबर में क्या दिया हुआ है, कितना का वैल्यू, तीन बटा सात का वैल्यू निकालने बोल रहा है। तो तीन बटा सात को हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते हैं, तीन गुना एक बटा सात बिल्कुल लिख सकते हैं। अब तीन गुना एक बटा सात का कुछ वैल्यू दिया हुआ है zero point one four two eight five seven ये दिया हुआ है। अब दोनों को गुना कर दो फटाक से, सात या इक्कीस का एक, हाथ बचा दो, पाँच या पंद्रह, पंद्रह और दो कितना हो गया सत्रह, हाथ बचा एक, आठ या चौबीस और एक पच्चीस, हाथ बचा दो, फिर तीन दूनी छः और दो आठ, चार तिया बारह का दो, हाथ बचा एक, तीन दूनी छः और एक सात और ज़ीरो पॉइंट, ठीक है, यानी कि तीन शून्य शून्य। तो ये वैल्यू निकल गया आप लोग का तीन बटा सात का। ठीक है, इसी तरह से हम लोग चार बटा सात का वैल्यू भी निकालेंगे तीसरा नंबर में, चार बटा सात, इसका वैल्यू कैसे निकलेगा, चार इंटू वन बाय सेवन, यानी कि चार लिखेंगे और इंटू वन बाय सेवन का वैल्यू कितना दिया हुआ है, zero point one four two eight five seven. ठीक है, अब गुना करेंगे फटाक से, गुना कैसे करेंगे ऐसे, ठीक है, चार सत्ते अट्ठाईस का आठ, हाथ में बचा दो, फिर पाँच चौके बीस, बीस और दो बाईस, हाथ बचा दो, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और दो चौंतीस, हाथ बचा तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, हाथ बचा एक, चार चौके सोलह और एक सत्रह, हाथ बचा एक, चार एक चार और एक पाँच, ज़ीरो पॉइंट। ठीक है, इसी तरह से हम लोग नेक्स्ट भी बनाएंगे। नेक्स्ट कैसे बनेगा, चलिए इसके बाद हम लोग फोर नंबर इसका बनाते हैं। फोर में हम लोग का क्या बोल रहा है, पाँच बटा सात का वैल्यू निकालने के लिए। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे पाँच इंटू वन बाय सेवन, तो पाँच इंटू वन बाय सेवन का वैल्यू आपके बुक में कितना दिया हुआ है, zero point one four two eight five seven. ठीक है, अब यहाँ लिखेंगे फाइव, हाँ गुना कर देते हैं, गुना करना होगा, पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच, हाथ बचा तीन, पाँच पच्चीस और तीन अट्ठाईस, हाथ बचा दो, फिर पाँच अट्ठे चालीस, चालीस और दो बयालीस का दो, हाथ बचा चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह, हाथ बचा एक, और पाँच चौके बीस और एक इक्कीस, हाथ में बचा दो, फिर पाँच एक पाँच और दो सात, और पाँच शून्य शून्य, जीरो पॉइंट हो जाएगा, zero point seven one four two eight five. चलिए इसका अब हम लोग कितना फाइव नंबर को देखते हैं। चलिए इसको हम लोग फाइव नंबर यहाँ बनाते हैं। ठीक है, यहाँ पर लाइन खींच देते हैं और फाइव नंबर हम यहाँ बनाते हैं। फाइव नंबर, फाइव नंबर में कितना बोल रहा है, सिक्स बाय सेवन का वैल्यू निकालने के लिए। तो हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते हैं, six into one by seven लिख सकते हैं, और six into one by seven का value zero point one four two five है ना, फाइव सेवन एट नहीं, eight five seven, eight five seven. अब दोनों को फटाक से गुना करेंगे तो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः सत्ते बयालीस का दो, हाथ बचे चार, छः पच्चे तीस और चार चौंतीस, हाथ बचे तीन, छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस और तीन इक्यावन, हाथ बचे पाँच, छः दूनी बारह और पाँच सत्रह, और छः चौके चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस का पाँच, हाथ बचा दो, फिर छः का छः और दो आठ, और छः शून्य शून्य। ठीक है, तो ये हो गया आप लोग का सिक्स बाय सेवन का वैल्यू। ठीक है, इसके बाद और भी कुछ बोल रहा है क्या बुक में? नहीं, सिक्स बाय सेवन तक का ही वैल्यू निकालने बोल रहा था। तो ये तो दोस्तों आप लोग का सेकंड नंबर का आंसर, इसको नोट डाउन कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, उसके बाद हम लोग अब बनाते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का। चलिए दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है, देखिए लिखा हुआ है निम्नलिखित को p बटा q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां p और q पूर्णांक है तथा q is not equal to zero. ठीक है, तो अब ये बनेगा कैसे? यहाँ पे कह रहा है दोस्तों कि ये जो भी तीन प्रश्न दिया गया है, इसमें तीन प्रश्न दिया गया है, इस तीनों को p बटा q के रूप में आपको व्यक्त करना है। तो दोस्तों इसको करेंगे कैसे, तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ से हम हल कर दे रहे हैं। ठीक है, हल हल में आप लोग का पहला नंबर दिया हुआ है दोस्तों, ज़ीरो पॉइंट सिक्स के ऊपर बार दिया हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो ऊपर सिक्स का बार दिया हुआ ना, यानी सिक्स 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 बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। अब देखो इसको लिखेंगे कैसे। देखिए दोस्तों ये तीनों प्रश्न है ना, अगर पहला क्वेश्चन समझ में आ गया, इसका पहला प्रश्न समझ में आ गया तो दो और बहुत ही आसान से बन जाएगा, ठीक है। यहाँ लिखना है आप लोग को, माना x बराबर zero point six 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 dot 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 dot, ठीक है। इसको हम लोग समीकरण वन मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अब ये एक पक्ष हो गया, दूसरा पक्ष हो गया, अब दोनों पक्षों को दस से गुना करेंगे। लिखेंगे दोनों दोनों ओर दस से गुना करने पर, दस से गुना करने पर। अब देखिए दोनों साइड हम लोग दस से गुना करेंगे, तो दोनों साइड दस से जब गुना करेंगे तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे x इंटू टेन, ये साइड हो गया गुना, अब ये साइड भी गुना करेंगे zero point six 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 dot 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 into ten, ठीक है। ये अब दोनों को गुना करेंगे। अब देखो दस को x से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, दस एक्स, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे अगर हम लोग दस से गुना करेंगे तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये पॉइंट यहाँ पे है ना, कितना जीरो, एक जीरो, तो एक इधर खिसक जाएगा, किधर, दाहिना साइड खिसक जाएगा। अगर सौ रहता तो यहाँ पे दो दो पॉइंट खसकता, ठीक है, दो अंक के बाद खसकता। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, सिक्स पॉइंट, यानी यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट तो हो जाएगा ना six point six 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 dot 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 dot, ठीक है। अब इसको हम लोग दोस्तों इसको मान लेते हैं हम लोग समीकरण टू, इसको मान लेंगे समीकरण टू। अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे समीकरण टू में वन को घटाने पर, टू में से वन को घटाने पर, वन को घटाने पर। अब देखिए ये समीकरण टू है, ये समीकरण वन है। अब इसमें से इसको घटाएंगे तो कैसे घटाएंगे, ध्यान दीजिएगा। लिखेंगे देखो ये लेफ्ट साइड वाला लेफ्ट साइड के साथ घटाएंगे और राइट वाला राइट के साथ, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण टू वाला पार्ट को दस एक्स और समीकरण वन वाले पार्ट को माइनस एक्स बराबर। अब इसके बाद इसको हम लोग किससे घटाएंगे, तो लिखेंगे six point six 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 dot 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 minus zero point six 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 dot dot dot, ठीक है। अब देखिए ये दस एक्स में से एक एक्स घटा देंगे, कितना एक्स बचेगा, नाइन एक्स बचेगा। अब देखो यहाँ पे इसमें से इसको घटाएंगे तो बचेगा यहाँ पे क्या, तो इस चीज़ को ध्यान दीजिए। हम इधर रफ कर रहे हैं, यहाँ पे आप लोग देखिएगा।
अब देखिए यहाँ पे 6.6666 में से घटाएंगे हम लोग 0.6666 को, तो देखिए क्या बचेगा। सो छः में छः गया तो जीरो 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 जीरो, और यहाँ पे छः में से जीरो गया तो कितना हो जाएगा छः, यानी कि छः बचेगा। कितना बचेगा, छः। तो यहाँ लिख देंगे दोस्तों हम लोग सिक्स, ठीक है। अब यहाँ x बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये नाइन इधर इंटू में इधर आके हो जाएगा डिवाइड में, तो यहाँ डिवाइड में कर देंगे, ठीक है। अब इसको हम लोग काटेंगे, अगर कटता है तो तोड़ेंगे, तो तीन दूनी छः है ना, तीन से कट रहा है ना, तो दो तिया छः और तीन तिया नौ, यानी कि x बराबर कितना हो गया दोस्तों, x बराबर हो गया दो बट्टा तीन। अब देखिए ये परिमेय संख्या हो गया, इसलिए लिखेंगे है ना, इसलिए x बराबर दो बटा तीन, ठीक है। तो ये परिमेय संख्या, आप चाहे तो दोस्तों ये तीन को दो से डिवाइड कीजिए, आप दो को तीन से है ना <clears throat> divide करेंगे तो यहाँ पे हम लोग का यही यही चीज़ आ जाएगा, ठीक है। देखो एक बार अगर यहाँ पॉइंट लगा दो और जीरो दे दो तो छः तीन छक अठारह, ठीक है, फिर दो बचा, फिर पॉइंट जीरो देंगे, तीन छक अठारह, यानी कि इस तरह से आते रहेगा। इसका मतलब हम लोग इस वाले पार्ट को हम लोग परिमेय संख्या के रूप में इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग का इसका पहला क्वेश्चन। अब हम लोग इसका दूसरा प्रश्न को देखते हैं, पहला का ही दूसरा। देखिए दोस्तों यहाँ पे दूसरा प्रश्न क्या लिखा हुआ है, यहाँ से सॉल्व कर दे रहे हैं, ठीक है। दूसरा प्रश्न आप लोग का दिया हुआ है जीरो पॉइंट फोर और सेवन, और इस पे बार किस पे है, तो ये सेवन पे है। कितना पे है, सेवन पे। तो इसका मतलब क्या है, ये सेवन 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 बार बार आएगा, ठीक है। यहाँ पे फोर सेवन पे रहता तो four seven four seven four seven बार बार आता है। क्लियर हो रहा है, ठीक है। अब सेम जिस तरह से प्रश्न वन को बनाए, सेम इसी तरह से यहाँ पे भी हम लोग बनाएंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे zero point four seven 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 dot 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 dot, इस तरह से हो सकता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं, बनाते हैं, माना x बराबर zero point four seven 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 dot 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 dot, और इसको हम लोग क्या मान लेंगे, समीकरण वन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग ये पहला पक्ष, ये दूसरा पक्ष, तो दोनों और क्या करेंगे हम लोग, दस से गुना करेंगे। लिखेंगे दोनों और दस से गुना करने पर, गुना करने पर। अब ये दस से गुना क्यों कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, यहाँ पे जितना पे बार रहेगा उतना से गुना करेंगे। कितना संख्या पे बार है, एक, तो यहाँ पे दस से गुना करेंगे। और यही चीज़ अभी दो संख्या पे रहता तो क्या करते हैं हम लोग, सौ से गुना करते, ठीक है, और तीन रहता तो हजार से गुना करते। क्लियर हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ये दस से गुना करेंगे, है ना, तो टेन इंटू क्या हो जाएगा यहाँ पे एक्स बराबर, अब इसको भी हम लोग दस से गुना करते हैं तो यहाँ हम लोग लिख सकते हैं zero point four seven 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 dot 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 into ten, यानी कि दस से इसको भी गुना करेंगे। अब दस को एक्स से जब गुना करेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा टेन एक्स, ठीक है। और यहाँ पे जब दस से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, हाँ यह दस से गुना करेंगे तो ये पॉइंट कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, सौ से करते तो यहाँ पे आता है ना, तो दस से गुना करेंगे तो लिखेंगे four point seven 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 dot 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 dot, इसको मान लेते हैं हम लोग समीकरण टू। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, समीकरण टू में से वन को घटाएंगे, लिखेंगे समीकरण दो में से वन को घटाने पर, वन को घटाने पर, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो लेफ्ट वाले हैं लेफ्ट के साइड घटाएंगे और राइट वाले राइट के साथ घटाएंगे। तो यहाँ लिखेंगे सबसे पहले समीकरण टू वाले पार्ट को, फिर समीकरण वन वाला। अब देखो समीकरण टू में से वन को घटा रहे हैं लेफ्ट वाला, अब राइट वाला भी इसी तरह से करेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे four point seven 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 dot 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 minus zero point four seven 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 dot dot dot, ठीक है। अब इसको हम लोग जब घटाएंगे तो कितना बचेगा, टेन एक्स में से एक एक्स चला जाएगा तो कितना बचेगा, नाइन एक्स बचेगा। अब इसमें से इसको अगर घटाते हैं तो बचता कितना है, चलो इधर हम लोग रफ करके देखते हैं। लिखा हुआ है फोर पॉइंट सेवन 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 और लिखा हुआ है यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर सेवन सेवन, ठीक है, dot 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 dot, ठीक है। अब इसमें से इसको घटाएंगे तो सात में सात गए तो जीरो, सात में सात गए जीरो, सात में चार गया तो तीन बचा और पॉइंट देंगे, चार में से जीरो गया तो चार, यानी कि फोर पॉइंट कितना बचेगा, थ्री, लिखेंगे फोर पॉइंट थ्री। अब ये x बराबर क्या हो जाएगा, फोर पॉइंट थ्री बाय नाइन। अब देखो तो ये कटता है क्या, कट रहा है क्या, नहीं कट रहा है। अब ये पॉइंट को हमको हटाना है तो कैसे करेंगे, पॉइंट कैसे हटेगा, लिखेंगे यहाँ पे फोर फोर्टी थ्री हो जाएगा और यहाँ पॉइंट हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, दस से नीचे गुना कर देंगे, है ना। तो यहाँ पे नाइन इंटू कितना हो जाएगा, टेन, ये हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, दस से गुना कर देंगे। अब यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों, x बराबर फोर्टी थ्री बाय टेन, ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का p बटा q के रूप में आ गया। तो ये दूसरा प्रश्न भी बन गया। चलिए अब हम लोग इसका तीसरा प्रश्न को देखते हैं। पहला का तीसरा दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है zero point zero zero one और कितना पे है बार दिया हुआ, तीनों पे दिया हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ zero point zero zero one, फिर तीनों पे बार दिया हुआ मतलब कि तीनों बार बार रिपीट हो रहा है, तीनों बार बार रिपीट हो रहा है। समझ में आ रहा बात? इस तरह से डॉट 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 बढ़ते जाएगा। अब इसको हम लोग परिमेय संख्या के रूप में पी बटा क्यू के रूप में लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, लिखेंगे यहाँ पे माना X बराबर zero point zero zero one zero zero one इस तरह से डॉट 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 चलते जाएगा। इसको मान लेते दोस्तों समीकरण वन। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड क्या करेंगे, दस से गुना करेंगे, दोनों ओर दस से गुना करने। अच्छा दस से नहीं करेंगे दोस्तों, कितना पे इस पे है बार तीन पर है तो ठीक है, तो हज़ार से गुना करेंगे, जितना पे बार दिया हुआ उतना जीरो से हम लोग गुना करेंगे, यानी कि हज़ार से गुना यहाँ पे करेंगे, हज़ार से एक हज़ार से गुना करने पर करने पर, ठीक है। यहाँ पे हम लोग दो जो संख्या दिया हुआ था उसमें पहला जो क्वेश्चन था आप लोग का 0.6 और इतना पे बार दिया हुआ था, और दूसरा जो प्रश्न दिया हुआ था 0.47 और इस पे बार दिया था, यानी कि जितना पे बार दिया हुआ है उतना जीरो से गुना करेंगे। यहाँ पे आप लोग का तीसरा प्रश्न में दिया हुआ है जीरो जीरो वन और यहाँ पे तीनों पे दिया हुआ है। देखो कितना पे बार है, एक पे, तो यहाँ दस से इसलिए गुना कर रहे थे। यहाँ पे कितना पे बार है, एक पे, तो दस से गुना कर रहे हैं। यहाँ पे कितना पे बार है, तीन से, तो तीन एक हज़ार से गुना कर रहे हैं। क्लियर हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाद देखो दोस्तों कि दोनों साइड हम लोग क्या करेंगे, हज़ार से गुना करेंगे, ठीक है। तो यहाँ लिख लेंगे x इंटू एक हज़ार है ना, बराबर zero point zero zero one है ना, फिर जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है, और इंटू कितना से गुना करना है हमको, हज़ार से गुना करना है, डॉट डॉट डॉट। अब इसके बाद गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार एक्स, और इधर गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे कितना संख्या के बाद पॉइंट लग जाएगा, तो यहाँ तीन संख्या के बाद, चूंकि दस से करते थे तो एक के बाद लगता था, सौ से गुना करेंगे दो को तो तीन संख्या के बाद लगेगा, तो यहाँ लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे लग जाएगा, लिखेंगे one point zero zero one zero zero one dot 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 dot, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम लोग का ये समीकरण टू हो गया। अब लिखेंगे यहाँ पे समीकरण दो में से समीकरण वन को घटाने पर, है ना, दो में से वन को घटाने पर, वन दो में से वन को घटाने पर, अब ये समीकरण टू हो गया, ये समीकरण वन, तो दोनों को घटाएंगे तो लेफ्ट वाले लेफ्ट के साथ, राइट के साथ, ठीक है, बायां वाले बायां के साथ, दाहिना वाला दाहिना के साथ। तो लिखेंगे एक हज़ार एक्स माइनस एक्स बराबर ये वाला इसके साथ, लिखेंगे one point zero zero one zero zero one dot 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 minus zero point zero zero one zero zero one dot dot dot, ठीक है। अब घटाएंगे इसमें से इसको तो कितना बचेगा, एक हज़ार एक्स में से एक एक्स चला जाएगा तो कितना बचेगा, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे एक्स बचेगा, है ना, नौ सौ निन्यानवे एक्स। अब इसमें से इसको घटाते हैं तो इसको हम लोग क्या करते हैं, इधर रफ करते हैं और यहाँ से घटाते हैं हम लोग। सबसे पहले ये पहले का रफ था, अभी इसका रफ करते हैं, क्या लिखा हुआ है one point zero zero one zero zero one. अब यहाँ पे आ जाएगा तो zero point zero zero one zero zero one, ठीक है, यही चीज़ हो गया। अब यहाँ पे हम लोग इसको घटाते हैं तो जीरो वन में से वन जीरो वन जीरो में जीरो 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 वन से जीरो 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 पॉइंट देंगे वन, तो कितना बच गया यहाँ पे, ओनली वन बच गया यहाँ पे, है ना, बच गया कितना हम लोग का यहाँ पे वन बचा, तो वन लिख दिए। अब देखो एक यहाँ पे हो गया, ये इधर मल्टीपल में है, इधर आके किस में हो जाएगा डिवाइड में, तो नौ सौ निन्यानवे नीचे हो जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया हम लोग का इसका परिमेय संख्या के रूप में एक बटा नौ सौ निन्यानवे, ठीक है, तो इसका आंसर यही हो गया। अब इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आप लोग का क्या दिया हुआ है, 0.999 को p बटा q के रूप में व्यक्त कीजिए, क्या आप अपने उत्तर से आश्चर्यचकित हैं? अपने अध्यापक और कक्षा के सहयोगियों के साथ उत्तर की सार्थकता पर चर्चा कीजिए, ठीक है। दोस्तों ये सेम क्वेश्चन आप लोग का थ्री के जैसा है, ठीक है, बनाना सेम थ्री के जैसा है, लेकिन इसमें बोल रहा है कि इसको सॉल्व करने के बाद इसका जो उत्तर आया, क्या इस उत्तर पे आप आश्चर्यचकित हैं, क्या इसमें आप घबरा रहे हैं इस उत्तर से देखकर, ठीक है, तो अपने सहयोगियों से आप लोग को चर्चा करने के लिए कह रहा है। तो देखिए दोस्तों इसको बनाना कैसे उस चीज़ को देखिए, ठीक है, चर्चा बाद में करते रहिएगा, है ना। चलिए देखिए यहाँ पे आप लोग का सेम प्रश्न थर्ड के जैसा है, यहाँ से हम लोग बना देते हैं, लिखेंगे हल, ठीक है, हल। ब्लैक पेन कहाँ गया मेरा, ब्लैक पेन से बनाते हैं ना, हाँ, तो यहाँ पे हो गया हल। सबसे पहले लिखेंगे हल। अब हल यहाँ पे करेंगे हम लोग, लिखेंगे 0.999, यही दिया हुआ था हम लोग का, डॉट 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 डॉट। इसको दोस्तों हम लोग को सेम प्रश्न थ्री के जैसे बनाना है, लिखेंगे माना x बराबर zero point nine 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 dot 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 dot, ठीक है, इसको क्या मान लेंगे समीकरण वन, कोई दिक्कत नहीं। अब दोनों और कितना से गुना करेंगे, देखिए सबसे पहले इस चीज़ को समझिए आप, 0.999 दिया हुआ है, इसका मतलब 0.9 पर रेकरिंग होगा ये, चूंकि 9 बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है, तो कितना पे रेकरिंग दिया हुआ है, एक पर, है ना, तो इससे कितना से गुना करेंगे हम लोग, 10 से गुना करेंगे। लिखेंगे दोनों ओर, दोनों ओर 10 से गुना करने पर, गुना करने पर, अब दोनों ओर जब 10 से गुना करेंगे तो लिखेंगे x इंटू टेन, और इधर भी जब गुना करेंगे तो zero point nine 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 dot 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 into ten, ठीक है। अब इसको जब 10 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा टेन एक्स, और इसको जब गुना करेंगे तो ये पॉइंट यहाँ पे है, खिसक के यहाँ पे आ जाएगा, कितना जीरो एक, तो एक पॉइंट खिसकेगा, लिखेंगे nine point nine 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 dot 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 dot, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या मान लेंगे समीकरण टू, सेम थर्ड प्रश्न के जैसा ही बना रहे हैं हम लोग, ठीक है। अब यहाँ लिखेंगे समीकरण दो में से एक को घटाने पर, एक को घटाने पर, ठीक है, समीकरण दो में से एक को घटाएंगे तो लेफ्ट में देखो इधर दाएं जो बायां वाला बायां के साथ घटाएंगे और दायां वाला दायां के साथ, लिखेंगे दस एक्स में से एक्स को इन्हें घटाएंगे और यहाँ पे nine point nine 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 dot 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 minus zero point नौ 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 डॉट डॉट डॉट, ठीक है। अब देखो दस एक्स में एक एक्स चला गया तो कितना बचा बताओ, नाइन एक्स है ना, और इधर इधर इसको घटाएंगे तो कितना बचेगा, देखो इधर हम रफ कर दे रहे हैं, ठीक है, यानी नाइन पॉइंट नाइन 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 और जीरो पॉइंट नाइन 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 घटाएंगे तो कितना बचेगा, dot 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 zero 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 और नौ, यानी कि कितना बचेगा, नौ बचेगा। अब x बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, नौ बटा नौ, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब देखो सही बात है, वन बाय वन यानी ऊपर से भी वन और नीचे भी वन, यानी कि कितना हो जाएगा इसका वन बाय वन, एक्स बराबर वन बाय वन। तो बताओ ये उत्तर से बिल्कुल आश्चर्यचकित है, चूँकि वन यहाँ वैल्यू हो गया और हम लोग का दिया कितना है ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन। अब बताओ वन को वन से अगर हम डिवाइड करते हैं वन को वन से तो आंसर भी तो वन ही आता है, हम लोग को आना चाहिए इतना, लेकिन आ कितना रहा है, वन आ रहा है, तो ये तो गलत है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। देखिए दोस्तों ये इसलिए होता है कि देखो zero point nine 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 ये कितना के करीब है, एकदम एक का करीब है, इसलिए यहाँ पर आप लोग का एक आ जाता है, ठीक है। तो इसी चीज़ को आप लोग को चर्चा करने करने के लिए कह रहा था, ठीक है। तो ये आप लोग का आंसर हो जाएगा, सिंपल सी बात है। इतना बना देंगे दोस्तों तो हो जाएगा आप लोग का। तो उम्मीद करते हैं ये आप लोग को पूरा जो चार क्वेश्चन हम बताए हैं पूरा समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगले पार्ट में हम जस्ट इसका अगले क्वेश्चन को बताएंगे, चूंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जा रहा था तो हम यहाँ पे स्टॉप कर दे रहे हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।